Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल Techie Birendra में। आप पिछले दो वीडियोस में हमने quicksort के बारे में अच्छे तरह से समझा था। इस वीडियो में हम कोड करके देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ एक क्लास लिया है, quicksort coding नाम दिया है इसका, ठीक है। और फर्स्ट हम क्या करेंगे, एक मेन फंक्शन लेंगे, ये हमारा मेन मेथड है, ठीक है। और हम फर्स्ट एक इंट array क्रिएट करेंगे जो कि अनसॉर्टेड होगा। तो राइट साइड ये स्क्रीन पर आप देख रहे हो, ये हमारा अनसॉर्टेड array था, है ना। तो एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे array का, इंट array, और हम array इसका नेम नाम देंगे, और जो हमारा अनसॉर्टेड array है, जो एलिमेंट्स है nine six two minus fifteen zero twelve fourteen और वन, ठीक है। तो ये हमारा अनसॉर्टेड array है, इसी को हमें सॉर्ट करना है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो हमारा क्या अप्रोचेस रहेगा, फर्स्ट अप्रोच ये रहेगा कि pivot एलिमेंट्स हम कंसिडर करेंगे फर्स्ट एलिमेंट को, और उस पर्टिकुलर pivot एलिमेंट्स जिसको हम कंसिडर करने वाले हैं, जैसा कि फर्स्ट एलिमेंट जो है नाइन, तो इसका करेक्ट पोजीशन हम फर्स्ट फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि हम पिछले वीडियो में किए थे, तो ये हमारा इसका करेक्ट पोजीशंस मिला था। तो इसके बेसिस पर क्या करेंगे, जीरो से लेकर और pivot का जो इंडेक्स है वहाँ तक हम एक लेफ्ट सब array में इसको डिवाइड करेंगे, और pivot के बाद वाले एलिमेंट के बाद जितने सारे एलिमेंट्स हैं इस सबको एक राइट subarrays में रखेंगे। तो बेसिकली क्या कर रहे हैं कि हम स्प्लिट कर रहे हैं दो पार्ट्स में, ठीक है। किसके बेसिस पर, pivot के एलिमेंट के बेसिस पे, ठीक है। तो और जब ये हो जाएगा तो जैसा कि आ, आप देख रहे हो लेफ्ट subarrays एक क्रिएट हो गया और ये एक राइट subarrays क्रिएट हो गया, ठीक है। फर्दर हम क्या करेंगे, जो इसका पहला एलिमेंट होगा उसको हम pivot एलिमेंट कंसिडर करके इसका करेक्ट पोजीशन हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे कि फिर इसको फर्दर हम दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। pivot जीरो से pivot एलिमेंट तक का एक लेफ्ट subarrays और उसके बाद वाले एलिमेंट्स के बाद से लेकर लास्ट एलिमेंट तक का दूसरा एक subarrays, राइट subarrays, ठीक है। ये प्रोसेस हमारा कब तक चलेगा, जब तक कि हमारा एंड में एक सिंगल एलिमेंट्स नहीं बच जाता, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक फंक्शन क्रिएट करेंगे quicksort का, ठीक है। तो पब्लिक स्टैटिक वॉइड quicksort, ठीक है, और यहाँ हम पास करेंगे array, इंट array जो कि अनसॉर्टेड रहेगा, इंट स्टार्ट, स्टार्ट इसका positions plus end, end position, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि इसे हमें रिकर्सिवली कॉल करना पड़ेगा। क्यों रिकर्सिवली? क्योंकि हम दो कॉल कर रहे हैं, ठीक है, एक लेफ्ट subarrays के लिए और एक राइट subarrays के लिए, ठीक है। जब हम डिवाइड करते हैं तो क्या करते हैं, हमें दोनों तरफ कॉल करना, प्रोसेस करना पड़ेगा, राइट subarrays के लिए और लेफ्ट subarrays के लिए। लेकिन उससे पहले क्या करना है, हमें पार्टीशन करना है, है ना, किसके बेसिस पर, pivot एलिमेंट के बेसिस पर, ठीक है। हम एक कंडीशन चेक करेंगे, इफ स्टार्ट, अगर स्टार्ट क्या है, लेस देन एंड है, तब तक ये एंटायर प्रोसेस चलेगा। तो फर्स्ट हम क्या बोलें कि हमें क्या करना है, पार्टीशंस करना है, किसके बेसिस पर, ये हमारा pivot एलिमेंट्स के बेसिस पर, ठीक है। तो हम, अ, एक फंक्शंस, दूसरे फंक्शंस क्रिएट करेंगे जो पार्टीशंस करेगा, ठीक है, और वो हमें क्या करेगा, एक इंडेक्स देगा, जो इंडेक्स क्या रहेगा हमारा pivot इंडेक्स, ठीक है। तो हम एक वेरिएबल लेंगे pivot इंडेक्स और ये हमें रिटर्न करेगा पार्टीशंस फंक्शंस से, ठीक है। तो यहाँ हम पास करेंगे क्या, हम यहाँ पर तीन पैरामीटर पास करेंगे, एक तो array और स्टार्ट एंड, ठीक है। तो चलिए ये हम पार्टीशंस या फंक्शन क्रिएट करते हैं। पब्लिक एंड, क्योंकि हमें ये रिटर्न करेगा क्या, इंडेक्स, pivot एलिमेंट का इंडेक्स रिटर्न करेगा, इसीलिए इसका रिटर्न टाइप क्या होगा, एंड, ठीक है। पब्लिक एंड पार्टीशन, और हम पास करेंगे इंट array स्टार्ट एंड, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं यहाँ पे, तो हम क्या कर रहे थे कि फर्स्ट जो एलिमेंट है, ठीक है, इसको हम कंसीडर कर रहे थे pivot एलिमेंट, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट एलिमेंट्स क्या है, नाइन, तो ये किस पोजीशन पर, स्टार्ट पोजीशन पर, क्योंकि ये स्टार्ट इंडिकेट क्या किसको कर रहा है, जीरोथ एलिमेंट को, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट pivot एलिमेंट हम कंसीडर करेंगे int pivot array of start, ठीक है। ये हमें क्या देगा, pivot एलिमेंट। हम कंसीडर कर रहे हैं कि ये हमारा pivot एलिमेंट और इसको हमें क्या करना है, इसका करेक्ट पोजीशन हमें फाइंड आउट करना है। फर्स्ट क्या था, आई, तो आई क्या कर रहा था, कहाँ से स्टार्ट हो रहा था, स्टार्ट के नेक्स्ट पोजीशन से। इसको तो हम pivot एलिमेंट कंसिडर कर लिए हैं, ठीक है। और आई कहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से, तो हम ये क्या करेंगे, स्टार्ट प्लस वन, ठीक है। और एक पॉइंटर हम लेंगे जे, जो कि कहाँ पॉइंट करेगा, एंड पोजीशंस पे, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, दो पॉइंटर हो गया। तो फर्स्ट पॉइंटर का काम क्या है कि pivot से बड़ा एलिमेंट को ट्रेस करना, और ये सेकेंड पॉइंटर का काम क्या है, pivot से स्मॉल एलिमेंट्स को ट्रेस करना, ठीक है। तो चलिए कोड करते हैं। तो हम एक वाइल लूप लेंगे। वाइल लूप इसलिए ये कब तक चलेगा, जब तक आई लेस देन और इक्वल टू जे रहेगा, ठीक है। मतलब आई क्या हो रहा है, वन से वन पोजीशन से यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और जे यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और ये कंडीशन कब तक चलेगा, जब तक आई आ, बढ़ते बढ़ते जब जे के क्रॉस ना कर जाए, ठीक है। जब आई इक्वल टू जे रहेगा तब तक ठीक है, जब आई या फिर जे क्रॉस कर जाएगा आई को, तब हम इस पर्टिकुलर जो लूप है इसको हम स्टॉप कर देंगे, ठीक है। तो हमने देखा था कि जब ये जे इधर से ट्रेस करके जब आई को क्रॉस कर गया है तो आई इंक्रीमेंट हो गया, तो मतलब आई के वैल्यू क्या है, जे से बड़ा हो गया था, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आई लेस देन या इक्वल टू जे होना चाहिए, ठीक है। अगर दोनों सेम पोजीशन में पॉइंट कर रहा है तभी भी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट एलिमेंट को प्रोसेस करेंगे। जब जे क्रॉस कर जाएगा आई को, तब हम ये कंडीशन, ये जो हमारा वाइल लूप है ये ब्रेक कर जाएगा। उस समय हम क्या करेंगे कि जो पोजीशंस है pivot का, उसका एलिमेंट और जे जिस पोजीशन पे पॉइंट कर रहा है जिस एलिमेंट पर, इसके एलिमेंट के साथ स्वैप करेंगे, ठीक है। ये चीज़ हमने अच्छे तरह से समझा था इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। तो ये हो गया। अब क्या हमारा कंडीशन था कि जो आई है ये फाइंड आउट करेगा कि pivot एलिमेंट से बड़ा है, जब तक ये बड़ा एलिमेंट्स नहीं फाइंड करता तब तक ये इंक्रीमेंट होते रहेगा, ठीक है। तो इसके लिए फिर एक कंडीशन हम वाइल लूप लेंगे, वाइल आई चेक करेंगे आई लेस देन और equal to J and array of I less than और इक्वल टू pivot. अगर जो हमारा ये पोजीशन पर्टिकुलर पोजीशन पर जो array ऑफ आई जो है अगर स्मॉल है pivot से तो ये इंक्रीमेंट करते जाएगा, ठीक है। जब इसको बड़ा मिल जाएगा पर्टिकुलर एलिमेंट्स pivot के कंपैरिजन में तब ये स्टॉप हो जाएगा। तब तक हम क्या करेंगे, आई प्लस प्लस करते रहेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि ये चेक करेगा कि ये पर्टिकुलर जो एलिमेंट है इससे छोटा है क्या, अगर हाँ तो आई बढ़ जाएगा, मूव करेगा नेक्स्ट एलिमेंट के लिए। फिर ये चेक करेगा, इसी तरह ये कब तक करेगा, जब तक ये आई बड़ा नहीं मिलता इससे pivot एलिमेंट से बड़ा एलिमेंट्स नहीं है तब तक, ठीक है। सेम हम जे के साथ करेंगे और ये राइट से लेफ्ट की तरफ ट्रेस करते आएगा। इसका काम क्या है कि फाइंड आउट करना है स्मॉल एलिमेंट्स को, ठीक है। तो हम कंडीशन लिखेंगे while I less than और equal to J and, and क्या कर रहे हैं यहाँ पर देखिए, array ऑफ जे, जे किस, किस पर पॉइंट कर रहा है, लास्ट एलिमेंट पर, ठीक है। J greater than equal to pivot, अगर pivot से बड़ा है तो हमें उसे कुछ नहीं करना है, जे को माइनस माइनस करना है, नेक्स्ट एलिमेंट चेक करना है, क्योंकि जे का काम क्या है कि स्मॉल एलिमेंट को ट्रेस करना, ठीक है। तो ये हो गया। अगर ये कंडीशंस फॉल्स होता है, कब फॉल्स होगा, जब जे इसका एलिमेंट pivot एलिमेंट से स्मॉल है, तब हम क्या करेंगे कि स्वैप करेंगे किसके एलिमेंट के साथ, आई के साथ, ठीक है। तो कंडीशन लिखेंगे if I less than J then swap, स्वैप करेंगे, एरे पास करेंगे आई एंड जे, ठीक है। अगर ये कंडीशन जब फॉल्स होगा, जब ये वाइल लूप से बाहर निकलेगा, तब हम समझेंगे कि हमारा जो जे है आई को क्रॉस कर चुका है और हमारा जो pivot का जो परफेक्ट और कह सकते हैं जो करेक्ट position है वो हमें मिल गया है। उस समय हम क्या करेंगे, स्वैप करेंगे फिर किसके साथ, इस पर्टिकुलर एलिमेंट्स के साथ, pivot एलिमेंट्स और जे के position पे जो एलिमेंट है उसके साथ, ठीक है। तो ये कंडीशन बाहर निकलने के बाद हम फिर से वही स्वैप कॉल करेंगे। ये फंक्शन लिखने जा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ हम पास करेंगे स्टार्ट। स्टार्ट किस लिए, क्योंकि ये स्टार्ट पोजीशंस जे को, आ, जो pivot एलिमेंट्स है वो स्टार्ट को पोजीशंस को हम कंसिडर किए, इसीलिए स्टार्ट और जे जिस पोजीशंस पे अभी अवेलेबल है, ठीक है। और रिटर्न कर देंगे क्या, जे, क्योंकि स्वैप करने के बाद क्या होगा, pivot एलिमेंट्स का जो इंडेक्स होगा वो हमारा क्या है, जे रहेगा, ठीक है। ये तो ये हो गया हमारा पार्टीशंस का एंटायर फंक्शंस। अब हम स्वैप का फंक्शन क्रिएट करेंगे यहाँ पे, पब्लिक स्टैटिक वॉइड स्वैप। कितने पैरामीटर्स थे, थ्री पैरामीटर्स। एक था int array, int i, int j। एक टेम्पोररी वेरिएबल लेंगे एरे ऑफ आई, ये क्या करेगा, टेम्पोररी वेरिएबल में स्टोर करेगा, और array of i equal to array of j and finally array of j equal to temp हो गया। तो अब क्या कर रहे हैं, ये हमें क्या कर रहा है, पार्टीशंस, ओके। तो इसे हमें इस फंक्शंस को स्टैटिक फंक्शंस बनाना पड़ेगा क्योंकि हम स्टैटिक फंक्शन से कॉल कर रहे हैं, ठीक है। अब जब हमें pivot इंडेक्स मिल जाएगा, ठीक है, तब हम रिकर्सिवली कॉल करेंगे, ठीक है, एक लेफ्ट सब एरेज के लिए और एक राइट सब एरेज के लिए, ठीक है। तो लेफ्ट सब एरेज के लिए हम जब कॉल करेंगे तब हम क्या करेंगे कि हमारा जो फंक्शंस है, ठीक है, वो जीरो से स्टार्ट होगा और एंड कहाँ जाएगा, पार्टीशन तक, ठीक है। तो पार्टीशन इंडेक्स हमें मिल चुका है, ठीक है। तो फर्स्ट लेफ्ट एरेज के लिए क्या करेंगे, एरे पास करेंगे स्टार्ट और pivot इंडेक्स, ठीक है। तो स्टार्ट से लेकर यहाँ से लेकर और ये pivot इंडेक्स तक का एक पार्ट हो गया, ये पर्टिकुलर पार्ट, ठीक है। तो ये लेफ्ट के लिए, राइट subarrays के लिए क्या करेंगे, स्टार्ट क्या होगा, pivot प्लस वन, ठीक है। तो फर्स्ट हम एरे पास करेंगे और इसका क्या होगा, start index pivot index plus one, क्योंकि हम नेक्स्ट एलिमेंट के, ये हमारा pivot एलिमेंट का इंडेक्स है, तो हम इस पर्टिकुलर एलिमेंट्स, ये हमारा स्टार्ट पोजीशन होगा और ये एंड, ठीक है, कॉमा एंड, समझ गए। तो ये हमारे एंटायर quicksort का coding है, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो जैसा कि हमने पर्टिकुलर इमेज में दिखा रहे हैं इस साइड में, सेम इसी तरह हमने कोड किया है, ठीक है। तो हमारा एंटायर फंक्शंस क्रिएट हो चुका है। चलिए हम कॉल करते हैं quicksort को, पास करेंगे array स्टार्ट जीरो, एंड क्या होगा, array dot length minus one, ठीक है। उसके बाद हम प्रिंट भी करना पड़ेगा, तो प्रिंट करेंगे तो एक हम फॉर लूप लेंगे, int i equal to zero, i less than array dot length i plus plus, sys out करेंगे एरे ऑफ आई को, ठीक है। तो चलिए रन करते हैं और देखते हैं इसका आउटपुट। तो जैसा कि आप इसका आउटपुट देख पा रहे हो, हमारा एलिमेंट्स सॉर्टेड फॉर्म में आ चुका है। स्टार्टिंग क्या है, first element minus fifteen, zero, one, two, six, nine, twelve, fourteen, जो कि सॉर्टेड फॉर्म में है, ठीक है। और ये हमारा अनसॉर्टेड फॉर्म में था, ठीक है। तो होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, समझे होंगे, और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.